तो इस हिमालयन बाइक का थ्रोटल केबल टूट गया है, इसे स्टेप बाय स्टेप कैसे रिप्लेस करना है, सिर्फ दो टूल की मदद से आसानी से हो जाएगा। इनर देखिए बाहर आ गया है। तो चलिए इसे रिप्लेस करते हैं जल्दी से। सबसे पहले स्टार स्क्रू ड्राइवर से वाला स्क्रू लूज कर लेना है। लूज करने के बाद ये हाथ से भी आसानी से खुल जाता है। उसके बाद में यहाँ पर देखिए एक स्क्रू लगा हुआ है, इससे केबल लॉक होती है, तो इसे सिर्फ लूज कर लेना है। और उसके बाद में यहाँ पर एक स्क्रू होता है, ये स्क्रू खोल लेंगे। तो ये वाला स्क्रू देखिए अभी हाथ से खुल जाएगा। तो ये जो दो बड़े वाले स्क्रू हैं इन्हें पूरी तरीके से खोल लेना है, क्योंकि हमको स्विच ओपन करना है। स्विच ओपन करके ही हम इस केबल को डालेंगे। तो अभी यहाँ से स्विच को ओपन कर लेना है और उसके बाद टूटे हुए केबल को साइड कर देंगे निकाल के यहाँ से। और उसके बाद यहाँ पर चेकनेट पूरी तरीके से खोल लेंगे दस नंबर के पाने से। चलिए मैं इसे जल्दी से खोल के ले लेता हूँ और कैसे केबल को रिप्लेस करना है वो बता रहा हूँ। चेकनेट को यहाँ से खोल के पूरी तरीके से निकाल लेंगे और इनर को खांचे से बाहर कर लेंगे। ये बहुत ही इजी आ जाता है खांचे से बाहर इनर आसानी से, अगर ये बैंड ना हो तो। बैंड हो जाता है तो एक एक बार फंस जाता है थोड़ा सा, ठीक है, फिर भी इजी आता है, ये कोई दिक्कत नहीं करता। देखिए यहाँ से थोड़ा सा घुमाएंगे और ये इजी बाहर आ जाएगा इस तरीके से। देखिए ये अब बाहर आ गया। उसके बाद ऊपर से केबल को निकाल देंगे। तो ये है थ्रोटल केबल दो सौ चालीस रुपये का। केबल को यहाँ से सबसे पहले डाल देना है, देखिए यहाँ से अंदर की तरफ डाल देना है, फिर इस क्लैम्प के बीच से नीचे की तरफ डाल देना है। अब नीचे की तरफ कहाँ से डालना है, तो यहाँ पर एक क्लैंप है, दिखा रहा हूँ। इस क्लैंप के बीच में से करके टंकी के अंदर की तरफ डाल देना है। देखिए यहाँ पर एक क्लैंप है ना, इस क्लैंप के बीच में से करके अंदर टंकी की तरफ डाल देना है। इस क्लैंप के बीच से नहीं डालेंगे तो गाड़ी रेस होने लगेगी हैंडल घुमाने पर, तो टैंक के नीचे से डाल देना है आगे की तरफ। और अब यहाँ से देखेंगे टैंक के नीचे केबल आ गई है, ठीक है। केबल को बाहर करेंगे थोड़ा सा और ऊपर पहले फिटिंग करेंगे। तो चलिए ऊपर फिटिंग कर लेते हैं पहले। तो ऊपर सबसे पहले स्विच में ये वाला केबल यहाँ से डालेंगे ये, और उसके बाद लॉक का प्लेट आगे की तरफ कर देंगे जिससे केबल लॉक हो जाए यहाँ से इस तरीके से, और स्क्रू टाइट कर देंगे। अब यहाँ पर हैंड ग्रिप में खांचे में केबल को फंसा लेंगे अच्छी तरीके से। उसके बाद ऊपर वाले ये स्विच के कवर को देखिए हैंडल के खांचे में फंसा देंगे।
और ये यहाँ पर फंस गया, ठीक है। उसके बाद दोनों स्क्रू अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। तो स्क्रू यहाँ पर ये वाला आगे वाला भी टाइट करेंगे और पीछे वाला दोनों टाइट करेंगे। इन्हें नॉर्मल टाइट करना रहता है, ज़्यादा ताकत से नहीं। स्क्रू टाइट करने के बाद ऊपर से ग्रिप को चलाकर चेक कर लेना है, फ्री है कि नहीं। कई कई बार फंस जाते हैं तो टाइट हो जाती है। उसके बाद यहाँ पर ये केबल एडजस्टर के चेकनेट को एक को पूरी तरीके से खोल लेना है इस तरीके से। इस खांचे में केबल को फंसाकर ऊपर खींच के क्लैंप में फंसा देना है। तो इसको यहाँ से इस तरीके से खींचेंगे केबल को और क्लैंप में फंसा देंगे। देखिए फंस गई, ये देखिए अंदर की तरफ गई और ये लग गया। अब इसके चेकनेट को थोड़ा सा टाइट कर लेना है, कंप्लीट टाइट नहीं करना है, सिर्फ उसके करीब में कर देना है चेकनेट के, ठीक है। ये वाले क्लैंप के करीब में कर देना है सिर्फ। उसके बाद प्ले चेक करेंगे। प्ले अगर ग्रिप में प्ले नहीं रहेगा हैंड ग्रिप में तो गाड़ी रेस होने लग जाएगी हैंडल घुमाने पर। तो जल्दी से मैं इसको टाइट कर लेता हूँ, थोड़ा सा टाइम लग रहा है और ये हो गया। अब यहाँ से देखिए थोड़ा सा और करता हूँ। अब यहाँ से देखिए प्ले कम है तो अब क्या करना है, यहाँ पर देखिए एडजस्टर और नट दो है तो हमको एडजस्टर को टाइट करना है, नट को नहीं, ठीक है। ये ऊपर वाला एडजस्टर को जब टाइट करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा प्ले मिल जाएगा, ये वाला, ठीक है। और अब इस पर प्ले मिल चुका होगा तो अब इसके चेकनेट को टाइट कर देते हैं और उसके बाद हैंडल घुमाकर बाइक को स्टार्ट करेंगे। हैंडल घुमाने पर बाइक रेस नहीं होना चाहिए, तो ये काम कंप्लीट हो गया।